कि आपने देखा होगा कि कॉंग्रेस राम मंदिर से कितनी नफुरत करती है कॉंग्रेस और उनकी पूरी इकोसिस्टिव अगर कहीं मों से राम मंदिर भी निकल गया तो चिल्लाने लग जाती है रात दिन चिल्लाती है कि राम मंदिर बीजेपी के लिए चुनावी मुद्दा है राम मंदिर न कभी चुनाव का मुद्दा था न चुनाव का मुद्दा है और नहीं कभी चुनाव का मुद्दा बनेगा अरे राम मंदिर का संगर तो तब से हो रहा था जब भाजपा का जन्म भी नहीं हुआ था राम मंदिर का संगत तो तब से हो रहा था जब यहां अंग्रेज सल्टनत भी नहीं आई थी राम मंदिर का संगत पांसो साल पुराना है जब कोई चुनाव का नामो निशान नहीं था जब विजेशी आकरांताओं ने हमारे मंदिर तोड़े तो भारत के लोगों ने अपने धर्मस्तालों को बचाने की लड़ाई लड़ी थी बर्सों तक लोगों ने अपनी ही आस्ता के लिए क्या क्या नहीं जेला कोंग्रेस और उसके सहियोगी दलों के नेता बड़े बड़े बंगलों में रहते थे लेकिन जब राम लला के टेंट बदलने की बात आती थी टेंट पर जो ताट पत्री वो बदलने की बात आती थी तो लोग मूँ फेर लेते थे अदालतों की धमकिया देते थे बारिश में है राम लला का टेंट टपकता रहता था और राम लला के भक्त टेंट बदलवाने के लिए अदालतों के चक्कर काड़ते रहते थे ये उन करोडों अर्बों लोगों की आस्ता पर आगाथ था जो राम को अपना आराज्य कहते हैं और हमने इनी लोगों से कहा कि एक दिन आएगा जब राम लला भग्यमंदिर में बिराजेंगे और तीन बाते कभी भूल नहीं सकते एक पांचो साल के अभीरत संगर्ष के बाद ये हुआ है आप सहमत हैं पांचो साल के अभीरत संगर्ष के बाद हुआ है आप सहमत हैं दूसरा पूरी न्याई प्रक्रिया की कसोटी से कस करके न्याई के तराजु से तोल करके अदालत के निर्णय से ये काम हुआ है सहमत है तीसरा ये भव्य राम मंदिर सरकारी खजाने से नहीं देश के कोटी कोटी नागरी को ने पाई पाई दान दे कर बनाया है सेमत है जब उस मंदिर की प्राण प्रतिष्टा हुई तो पिछले सत्तर साल में कॉंग्रेस ने जो भी पाप किये थे जो भी रुकावटे डाली थी उनके साथियों ने जो भी रुकावटे डाली थी सब को माप करके राम मंदिर के जो ट्रस्टी है वो खुद कॉंग्रेस वालों के घर गए इंडी गटबंदन वालों के घर गए उनके पुराने पापों को माप कर दिया और उन्होंने कहा राम आपके भी है आप प्राण प्रतिष्टा में जुरूर पधारिये सम्मान के साथ बुलाया लेकिन उन्होंने इस निमंतरन को भी ठुकरा दिया कोई बताएं वो कौन सा चुनावी कारणामा था जिसके दबाव में आपने राम मंदिर के प्राण प्रतिष्टा के निमंतरन को ठुकरा दिया वो कौन सी चुनावी खेल था के आपने प्राण प्रतिष्टा के प्रतिष्टा के प्रतिष्टा के प्वित्र कार्य को ठुकरा दिया ये कौंग्रेस वाले इंडी गढ़मंदन वाले जो इसे चुनाव का मुद्दा कहते हैं उनके लिए चुनावी मुद्दा था देश के लिए ये स्रध्धा का मुद्दा था ये धैर्य की विजय का मुद्दा था ये आस्ता और विश्वास का मुद्दा था ये पांच सो वर्थ की तपस्या का मुद्दा था मैं कॉंग्रेस से पूछना चाहता हूँ आपने अपनी सरकार के समय दिन रात जब इसका विरोध किया तब यह किस चुनाव का मुद्धे के तहता आप कर रहे थे लेकिन आप राम भक्तों के आस्था देखिए मंदिर बना तो यह लोग इंडी गड़ बंदन वालों के घर प्राण प्रतिशा का मंतर देने के लिए खुद गए जिस च्छन के लिए करोडो करोडो देशवासी ने इंतजार करे थे आप बुलाने पर उसकी तरब देखने नहीं गए पूरी दुनिया के राम भक्तों ने आपके इस अहंकार को देखा है आपकी चुनावी मंसा को देखा है यह चुनावी मंसा थी कि आपने प्राण प्रतिष्ठा का निमंतर ठुकरा दिया आपके लिए चुनाव का खेल है एक किस तरह की तुष्ठीकर्ण की राजनीती थी भगवान राम को कालपनी कहकर कॉंग्रेस किस वोट मैंक को खुश करना चाहती थी